नमस्कार, truth of astro life YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में एक नए विषय के ऊपर बात करेंगे और वो है विवाह मुहूर्त के बारे में। वैसे तो ऑलरेडी विवाह मुहूर्त के ऊपर दो वीडियो बना हुआ है, एक तो कि विवाह मुहूर्त में कौन सा दिन नक्षत्र शुभ है, दूसरा विवाह में ग्रहों के बल का विचार कैसे करते हैं। आगे आने वाले समय में और वीडियो के ऊपर विवाह मुहूर्त के बारे में चर्चा करेंगे। आज जिस विषय के ऊपर चर्चा करेंगे उसका मुहूर्त में विचार नहीं किया गया, यानी शीघ्र बोध में इसके बारे में बताया गया है कि विवाह में इन बातों का विशेष ध्यान रखा जाए। मैं एक स्क्रीनशॉट के साथ आप लोगों के समक्ष इस बात को रखूँगा। देखिए, इसमें कहा गया है कि जन्म मासे जन्म भेच नैव जन्म दिने पिच ज्येष्ठे न ज्येष्ठ गर्भस्य विवाहम कार्येत क्वचित। यानी विवाह में जन्म मास, जन्म नक्षत्र और जन्मदिन का विचार अवश्य करें। जिस दिन जिस महीना में आपका जन्म हुआ है, इसमें आप अंग्रेजी महीना को नहीं लें। महीना यानी चैत, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, इस तरह से आप देख लें। जिस महीना में आपका जन्म हुआ है उस महीना में ही विवाह नहीं करें, यानी उस महीना का त्याग करें। जन्म भी जन्म नक्षत्र, जिस नक्षत्र में आपका जन्म हुआ है उस नक्षत्र का भी त्याग करें। जैसे उत्तरा भाद्रपद में अगर आपका जन्म हुआ है तो उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में आप विवाह नहीं करें। जन्म दिने पीछो, यानी जिस दिन आपका जन्म हुआ है, सोमवार से रविवार तक जो भी आपका जन्मदिन है उस दिन भी आप विवाह नहीं करें, यानी विवाह में उस दिन का त्याग करें। उसके बाद कहा गया है कि ज्येष्ठे न ज्येष्ठ गर्भस्य विवाहम कार्येत क्वचित, यानी ज्येष्ठ पुत्र के लिए, बड़े पुत्र के लिए, यानी जो संतान आपका बड़ा है उसके लिए ज्येष्ठ महीना का भी त्याग करना चाहिए। तो मुहूर्त के साथ साथ इन बातों का भी विचार आप अवश्य करें। मेरे इस YouTube channel के ऊपर आपको ज्योतिष, वास्तु एवं प्रत्येक वर्ष के शुभ मुहूर्त प्राप्त होंगे। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।